5 साल में पीएम मोदी की पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में जानिए क्या क्या कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने प्रधानमंत्री कार्यकाल के दौरान पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उनके साथ बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह भी मौजूद रहे। पीएम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी सरकार की कई उपलब्धियां गिनाई और कहा कि हमारी सरकार जल्द ही अपना कार्यकाल शुरू करने जा रही है। पहले मैं आपके साथ ही चाय पीता था, ये भी पीएम मोदी ने कहा। आम चुनाव में रमजान, आईपीएल और परीक्षा भी। मीडिया ने बहुत परिश्रम किया है। पूर्ण बहुमत की सरकार फिर आएगी। मेरे लिए चुनाव अभियान 5 साल में जनता के लिए धन्यवाद अभियान था। लंबे समय बाद दोबारा पूर्ण बहुमत की सरकार आएगी। हर मोड़ पर देश साथ रहा है, जनता साथ रही है। जनता ने खुले मन से आशीर्वाद दिया है। हमारी नई सरकार जल्द ही काम शुरू करेगी। पिछली बार 17 मई को ईमानदारी की शुरुआत हुई। हमने आखिरी व्यक्ति तक योजनाएं पहुंचाई। हम पूरी तैयारी के साथ योजनाएं लाते हैं। मैंने एक भी चुनावी कार्यक्रम रद्द नहीं किया। ये कुछ ऐसी बातें थी जो प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कही।
भारत के गौरव की बात है। ऐसी बहुत सी चीजें हैं जो आप लोग भी, और मैंने देखा है शायद पत्रकारिता जगत में नेचुरल कैलेमिटी जब होती है तब उनकी हालत बड़ी खराब होती है, दौड़ना पड़ता है। और दूसरी शायद चुनाव के समय होता है कि इतनी कंपटीशन होती है, इतनी मेहनत करनी पड़ती है, उतनी धूल फाँकनी पड़ती है। और सोशल मीडिया आने के बाद डबल अकाउंटेबिलिटी हो गई, एक तो जहाँ काम कर रहे हैं वहाँ की, और दूसरी पर्सनल जो ट्वीट करते हैं उसकी, तो उसके लिए डबल अकाउंटेबिलिटी में आपको काम करना पड़ रहा है। तो आपने भी बहुत परिश्रम किया है। जरूर 23 तारीख तक आपको कुछ न कुछ आराम आपके ऑफिस से मिलेगा, हमारी तरफ से तो जरूर मिलेगा। <laughs> लेकिन बहुत शानदार रहा चुनाव, एक सकारात्मक भाव से चुनाव हुआ। और थोड़ा वेरीफाई कर लेना चाहिए, लेकिन मेरा मोटा मोटा मत है कि पूर्ण बहुमत वाली सरकार 5 साल पूरे करके दोबारा जीत करके आए, ये शायद देश में बहुत लंबे अरसे के बाद हो रहा है, बहुत लंबे अरसे के बाद हो रहा है। ये अपने आप में बड़ी बात है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.